हईलो फ्रेंज वेल्कम टो गितकिनु.डॉट कॉम में आपका स्वागत है आज हम बनाने जारे मिल्क पाउडर बर्फी जो की खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे सिफ आप पांच मिनट में बना सकते हैं बहुत ही जल्दी बन जाती है खाने में बिल्कुल बाज जिसे आपको जरूर क्लिक करना है ताकि मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुचे और आप मेरी वीडियो को सबसे पहले देख पाएं तो आए बनाना शुरू करते हैं मिल्क पाउडर बर्फी मिल्क पाउडर बर्फी बनाने के लिए हमें चाहिए हाफ कप मिल्क पाउडर, हाफ कप दूब, थोड़े से पिस्ता और बादाम जीने मैंने बारिक काट लिया है वन टीबल स्पून देशी घी मैंने यहाँ पर चीनी नहीं ली है क्योंकि जो मिल्क पाउडर है वहुत ही मीठा है मैंने यहाँ पर नेस्टले एवरी डे का मिल्क पाउडर लिया है आप जो भी मिल्क पाउडर लें आप पहले टेस्ट करके देख लें कि वह मीठा है या नहीं है अगर मीठा नहीं है तो आप उसमें 1 पोर्थ कप चीनी एड़ कर दें मैं यहाँ पर बिल्कुल भी चीनी एड़ नहीं करेंगे और पैन आपका नॉन्स्टिक ही होना चाहिए क्योंकि मिल्क पाउडर बहुत ही स्टिकी होता है तो हो सकता है कि आपका जो मिक्षर है वो नीचे चिपक जाए तो कोशिश करें कि नॉन्स्टिक पैन ले और गैस को मै अब इसमें हम दूद आइड कर देंगे घी आइड कर देंगे मिक्स कर देंगे से अब इसमें हम थोड़ो थोड़ो मिल्क पाउडर आड़ करेंगे एक साथ सारा नहीं करना है नहीं तो इसमें लम्स बन जाएंगे इस तरीके से हम मिक्स करते रहेंगे इसको बाकी भी डाल देते हैं मिक्स करने के बाद हम गैस को मीडियम पे कर देंगे और मीडियम पे हमें इसे गाढ़ा होने तक पकाना है जब तक ये बिलकुल थेकना हो जाए और इसे लगातार चलाते रहेंगे नहीं तो ये नीचे से लग सकता है इस तरीके से हमें इसे लगातार चलाना है गैस को मीडियम पे कर देते हैं यह देखिए हमारा मिक्षर गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है तो हम इसे लगातार चलाते रहेंगे और हमें इसे अभी और ठिक करना है जब तक कि एक लंब जैसा ना हो जाए तो लगातार चलाते रहेंगे और जैसे यह गाढ़ा होगा हमें इसे और तेजी से चलाना है हमारा मिक्षर काफी गाढ़ा हो गया है हम गैस को लोपड़े कर देंगे और इसे अभी भी हमें और चलाना है यह देखिए हमारे मिक्षर ने कढ़ाई को छोड़ना स्चार्ट कर दिया है हमें इससे जादा नहीं पकाना है गैस बंद कर देंगे और इसे ग्रीस की हुई प्लेट में निकाल लेते हैं और जिसमें आपको बर्की जमानी है इस मिक्षर को उस चीज में निकाल लेंगे यह देखिए मैंने इस तरह का बेकिंग टिन लिया है आपको धाली भी ले सकते हैं मैंने इसे डेसी ही से ग्रीस कर लिया है अब इसके अंदर हम मिक्षर डालेंगे और इस मिक्शिर को हमें विल्कुल बराबर करके फैलाना है आपको फ्लैट चीज ले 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 जिससे आप इसे बराबर फैला पाएं इस तरीके से हमें इसे विल्कुल फ्लैट कर देंगे इसके उपर से हम काजू बदाम डालेंगे जो हमने काट के रखे थे दबा देते हैं इसे ताकि चिपक जाए इसमें इसमें बिल्कुल प्लैट कर देना अगर आपके पास कोई प्लैट स्पैचुला है आप उससे इसे बिल्कुल प्लैट कर दीजिए और अब हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, आप चाहे तो इसे फ्रीजर में 10 मिनट के लिए रख सकते हैं, यह बिल्कुछ सेट हो जाएगी, तो मैं इसे फ्रीजर में रखने वाली हूँ, और उसके बाद हम बर्फी कट करेंगे, यह देखिये, हमारी बर्फी बिल्कुछ सेट हो चुकिए, मैंने इसे फ्रीजर में रख दिया था थोड़ी देर के लिए, और अब यह बिल्कुछ सेट हो चुकिए है, हम पीसिस कट कर लेते हैं, इसके पहले साइड से इस तरीके से, अब इसके पीसिस कट कर लेते हैं निकाल लेते हैं यह दिखिए हमारी बर्फी कितनी अच्छी बनी है बहुत ही सॉफ्ट बर्फी है यह बहुत ही टेस्टी बनती है बिल्कुल बाजार जैसी आप इसे जरूर ट्राइ कीजिएगा बहुत ही बढ़िया बनती है और आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए कि आपको य मेरे यह वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें